हेलो दोस्तों वेलकम टू दिस वीडियो इस वीडियो हम लोग जानेंगे कुछ हिंदी शब्दों के इंग्लिश मीनिंग तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चारों ओर चारों ओर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? आज ये कहते हैं ऑल अराउंड नेक्स्ट है स्वर और व्यंजन। स्वर और व्यंजन को इंग्लिश में क्या कहते हैं? वॉवेल एंड कॉन्सोनेंट नेक्स्ट है स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं फेमिनिन एंड मैस्कुलिन। नेक्स्ट है एकता और अनुशासन। एकता और अनुशासन को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं यूनिटी एंड डिसिप्लिन। नेक्स्ट है नाक बहना और छींक आना को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं runny nose and sneezing. Next है ओखली और मूसल। ओखली और मूसल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं मोटर एंड पेसल। नेक्स्ट है गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं kinetic energy and potential energy. Next है नरम दल और गरम दल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? अजी कहते हैं soft party and hot party. Next है खुश रहो और रहने दो। खुश रहो और रहने दो को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Be happy and let it be. Next है चर और अचर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? आज ये कहते हैं वेरिएबल एंड कांस्टेंट। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है।